नमस्ते सदावत सले मत्रभू में मामला उनबल सुप्रीम कोट में मराथा रिजर्वेशन को लेकर है मराथाओं को महाराश सरकार में 16% रिजर्वेशन दिया इस तरह के दो मैटर उनबल सुप्रीम कोट में है एक तो समर्ड रिजर्वेशन जो 10% constitutional amendment किया गया और दूसरा मराथा रिजर्वेशन को लाया गया महाराश सरकार के द्वारा इसकी हेरिंग चल रही है इस हेरिंग में उनबल सुप्रीम कोट के सामने ये प्रशने है इस समय कि क्या इस मैटर को 11 जजों की बेंच को भेजा जाए ग्यारा जजों की बेंच को इसलिए भेजने की बात चल रही है उसका अर्गोमेंट अनबल सुप्रीम कोट ने कल सुना और इसलिए ये बात चल रही है कि क्यों पुराना जो judgment है इंद्रा साहनी बर्शिस उनिन आफ इंडिया का जिसको हम मडल कमिशन केस कहते हैं या रिजर्वेशन केस कहते हैं वो 9 जजों की बेंच का है और 9 जजों की बेंच ने एक बेंच मार्क लगाया था कि 50% से उपर भारत में रिजर्वेशन नहीं हो सकता on the basis of article 38 Constitution का article 338 ये कहता है कि reservation may not exceed against the efficiency of the country हमारे देश में जो efficiency है भारत की खशमताएं हैं खशमताओं को जहां तक efficiency को उनकी कारक्शमताओं को जहां तक नुकसान नहों वहां तक ही देश में कोई reservation किया जा सकता है और जब कोई भी reservation देश की खशमताओं को नुकसान करता हो तो वो limit क्रॉस नहीं की जा सकती आर्टिकल 338 के बेस पर और विस सुप्रीम कोट ने इंद्रा साहनी के जज्चमेंट में 50% की लिमिट लगाती कि भारत में रिजर्वेशन 50% से उपर नहीं होना चाहिए हाला कि ये हमें ध्यान रखना चाहिए कि रिजर्वेशन चंपकम दुराई राजन का जो जज्चमेंट आया था उस चंपकम दुराई राजन के जज्चमेंट में तामिल नाडू में रिजर्वेशन को अनकॉंसिटूशनल लिक्लेर किया गया था जिसके बाद फस्ट परस्ट अमेंडमेंट कहते हैं Constitution का और इस अमेंडमेंट के माध्यम से Reservation को इंट्रोडूस करवाया गया था चंपगम दुराइराजन के Judgment को ओवरूल करने के लिए बाद में Reservation की बहुत सारी कहानिया चली लेकिन तमिल नडू में 68% Reservation रहा और तमिल नडू के 68% Reservation का कारण उसको नौमी नसूची में डाल देना था नौमी नसूची में डालने के बाद कोई भी मामला जब नौमी नसूची में 52 रहों के Judgment से पहले डाला जाता था या और की डाला जाता था कि होतों के Judgment से पहले डाला जाता था था तो वो support में चलनेंजेबल नहीं होता था इसली वो दस्मी नसूची में डाल दिया गया बाद में सुप्रीम कोट में मामले आये जिसमें उन्होंने कहा कि दसमी नुसूची, नौमी नुसूची, कोई भी नुसूची हो, सभी नुसूचीयों को चेक करना हमारा right बनता है, हम सम्मिधान के रक्षक हैं और नुसूचीयं सम्मिधान का ही हिस्सा हैं और सम्मिधान का हिस्सा होने के वज़े से सम्मिधान के प्रतिक पार्ट को review करना हम तुमारा राइट बनता है रिजर्वेशन की पॉलिसी अब यहां पर फसी है इस विशह पर कि 50% की लिमिट क्रॉस की जा सकती है क्या 10% रिजर्वेशन देकर या 16% रिजर्वेशन देकर मारास्ट में सुप्रीम कोट में जो दलीलें दी गई उन दलीलों में ओनल सुप्रीम कोट के सामने कहा गया कि वर्क इफिशेंसी आठकिल 338 में जो वर्क इफिशेंसी है यानि कि भारत की ख्षमताओं पर जो प्रभाव है वो प्रभाव अगर नहीं पढ़ता हो तो क्या 50% से उपर रिज वजह से बांध रहे हैं अगर इफिशेंसी कमजोर ना हो रही हो तो क्या 50% की लिमिट क्रॉस की जा सकती है आज ये प्रशने कोट के सामने है जैसे समण रिजर्वेशन या मराथा रिजर्वेशन है तो क्या समण रिजर्वेशन या मराथा रिजर्वेशन से देश की इफ positive view मुझे लगता है कि ये समझ आया या इस पर argument जो चल रहे थे court को positive view ये है कि क्या इसको review किया जाना चाहिए क्या 9 जोजों की वेंच को दुबार आट के 338 के base पर review किया जाना चाहिए आज की प्रसितियों कि अनुसार क्योंकि जो इंदरा साहनी का judgment है क्या इतने वर्षों के बाद इंदरा साहनी के judgment के इतने वर्षों के बाद भी ये मेरे खाल से 1989-90 का के दशक की बात है तो इतने वर्षों बाद भी लगबग 30-32 सालों बाद भी क्या आज वो जो judgment आया था उस judgment को लगातार लागू रहना चाहिए जिसमें पिछड़ा अती पिछड़ा की बात की गई थी मैंने कल भी एक जजड़मेंट कोट किया था पीछे में और कहा था कि पिछड़ा अती पिछड़ा की जो दो केटागरी पंजाब सरकार ने बना दी थी वो कोट में चैलेंज ही और पिछड़ा अती पिछड़ा जो पंजाब का मामला है जो बड़ी बैंच के लिए रिफर कर दिया गया है चीफ जस्स को बैंच बनानी है दूसरा मराथा रिजर्वेशन जो जिस पर आर्गुमेंट हुआ है कि इसको ग्यारत जज़ों की बैंच को भेजा जाना चाहिए और तीसरा समड़ रिजर्वेशन उस पर भी इंदरसानी का ही जज़्मेंट फस रहा है इसलिए इन तीनों म 338 के बेस पर इसका जज़्मेंट होना है और वो प्योर कॉंसिटूशनल मैटर है और एफिशेंसी समड़नों से खराब होती है मरठों से खराब होती एफिशेंसी पर कोई प्रभाव पढ़ता है यह सब अब परशन है क्या इफिशेंसी शिडूल का सिडूल ट्राइब रि कि आवशक्ता मुझे लगता है और उस पुनर विचार के लिए वाकई में जो नीडी विक्ती है चाहें वो किसी भी कास्ट का हो या वो अगर शिडूल कास्ट भी है तो शिडूल कास्ट के अंदर शिडूल कास्ट विदिन शिडूल कास्ट यानि कि कास्ट विदिन हो गया है क्या एक परिवार के तीन बच्चे हैं एक बच्चे को जॉब मिल गया उसके बच्चे अच्छे स्कूल में पड़े और उसके बच्चे और अच्छे स्कूल में पड़े और जिनको इन दो भाईयों को रिजर्वेशन का लाब नहीं मिल पाया है इनके बच्चे और जो जॉब पा गया था, उनके बच्चों के बीच में कितना डिफरेंस पैदा हो जाएगा, और उस डिफरेंस के बेस पर क्या उसको जिनको डिजरवेशन का लाब नहीं मिला था, वो पिछल नहीं जाएंगे जिनको डिजरवेशन का लाब मिल चुका है हूँ उन से, एक ही परिवार के दो भाईयों के दो बच्चों में फर्क आ जाएगा और अब जो भाई रिजरवेशन का लाब ले चुका है और उसके बच्चे पढ़ चुके हैं अच्छे स्कूलों में पढ़ चुके हैं अच्छे सुसाइटी में पढ़ चुके हैं अच्छे सुसाइटी म का भी लाब लेगा और उसके पिता रिजर्वेशन का लाब ले चुके हैं और उसकी पढ़ाई भी अच्छी हो चुकी है उसका कॉमपटिशन इस बाकई में दूसरे भाई के नीडी बच्चों से कैसे हो सकता है तो क्या उनको एक्जम्ट किया जाना चाहिए और इसके सर होना चाहिए यह सुर्प्रीम कोट के सामने प्रश्ण है और यह आज की तारिक में बड़ी बैंच के लिए रिफर कर दिया क्या है नोबल चीप जिसस जैसा उच्छे समझेंगे वैसी बैंच उस पर बनाएंगे हाला कि इन तीनों जज्जमेंटों से यह तै होगा कि थैंक यू